नमस्कार, स्टडी मटेरियल्स में आपका स्वागत है। तो यह देखिए जो स्क्रीन पे आपको दिख रहा है केंद्रीय विद्यालय खूँटी, इसके तरफ से आपका कुछ वैकेंसी आया हुआ है। क्या कुछ वैकेंसी है, किस चीज़ का है, हम लोग विस्तार से इसको आगे देखेंगे। तो यह जो वैकेंसी है आपका संविदा के आधार पे आपको रखा जाएगा और केवल आपका साक्षात्कार लिया जाएगा, एग्जाम वगैरह कुछ नहीं होगा आपका, केवल इंटरव्यू होगा। तो क्या कुछ वैकेंसी है उसको हम लोग देखते हैं। इससे पहले अगर आप मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब कर लीजिए। इससे आपको इस तरह का नए नए नोटिफिकेशन वो जो जॉब से संबंधित हो वह आपको मिलते रहेंगे। अब देखते हैं क्या है। तो आपका सत्र सत्र दो हज़ार बाईस तेईस के लिए आपको रखा जाएगा। इसके लिए वॉक इन इंटरव्यू है। कब है तो यहाँ पे देखिए इसका समय दिया गया है, इसका क्या है बाईस दो दो हज़ार बाईस मंगलवार को है। और कब से है तो नौ बजे से है। बाईस दो दो हज़ार बाईस मंगलवार नौ बजे से। स्थान जो होगा आपका, स्थान आपका यहाँ पे देखिए मेंशन किया गया है, केंद्रीय विद्यालय खूँटी में आपका होगा। अगर आप योग्यता रखते हैं तो आप जा कर के अपना इंटरव्यू वहाँ दे सकते हैं। अब देखते हैं क्या क्या पोस्ट के लिए निकल करके आया हुआ है वैकेंसी। तो यहाँ पे देखिए आपका पद नाम जो है, पद नाम क्या है, टीजीटी हिंदी, टीजीटी हिंदी के लिए है। इसमें अगर योग्यता का बात करें, न्यूनतम योग्यता का बात करें तो यहाँ पे मेंशन किया गया है मान्यता प्राप्त विश्वविद्यालय से संबंधित विषय में न्यूनतम 50% अंक के साथ स्नातक और बीएड आपका होना चाहिए। और हिंदी और अंग्रेजी कार्य प्रवीण होना चाहिए, अर्थात हिंदी अंग्रेजी आपको आना चाहिए। आपका सैलरी जो होने वाला है यहाँ पे देख सकते हैं, सैलरी आपका है छब्बीस हज़ार दो सौ पचास रुपया होने वाले हैं। टीचर जो आपका पद का नाम होगा वह टीजीटी हिंदी होगा। वहीं प्राथमिक शिक्षक के लिए भी आपका यहाँ पे टीचर चाहिए, प्राथमिक शिक्षक के लिए। तो इसमें प्लस टू में कम से कम पचास परसेंट अंक और जेबीटी या फिर बी एल एड या फिर डी एल एड या फिर बी एड होना चाहिए तथा साथ में आपका सीटेट भी होना चाहिए। इसका सैलरी है यहाँ पे आपको दिया हुआ है, देख सकते हैं। उसके बाद संगणक प्रशिक्षक, कंप्यूटर शिक्षक जो है उसके लिए भी आपका यहाँ पे वैकेंसी है, आप देख सकते हैं। इसमें इसके लिए आपको क्या है, स्नातकोत्तर, बीसीए, एमसीए वगैरह आपका चाहिए। इसका सैलरी जो क्या होने वाला है यहाँ पे आपका दिया हुआ है। तो यह था आपका केंद्रीय विद्यालय खूंटी के तरफ से वैकेंसी। इसमें क्या है, तीन सी, तीन पोस्ट निकल करके आया हुआ है। एक आपका टीजीटी हिंदी के लिए, एक प्राथमिक शिक्षक के लिए, फिर एक कंप्यूटर शिक्षक के लिए आया हुआ है। यहाँ पे लिखा गया है कि सीटेट अभ्यर्थी को प्राथमिकता दी जाएगी। सीटेट अगर पास किए हैं तो उसको प्राथमिकता मिलेगा, लेकिन पास नहीं किए हैं वो भी अब क्या है, इंटरव्यू में जा सकते हैं। साक्षात्कार में भाग लेने के लिए कोई टीए डीए का भुगतान नहीं किया जाएगा। एक नया पासपोर्ट साइज फोटो प्रमाण पत्र दस्तावेजों के साथ साथ रजिस्ट्रेशन के समय रजिस्ट्रेशन के समय सबमिट किया जाना चाहिए और सत्यापन के लिए मूल प्रमाण पत्र भी आपको साथ में लेकर के जाना है। तो यह कुछ विशेष था जो हम लोगों ने यहाँ पे देखा। ओके, थैंक यू. यह वीडियो आप लोगों को अच्छा लगा होगा तो प्लीज़ मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे आपको नए नए वैकेंसी से जुड़े नोटिफिकेशन मिलते रहेंगे।